Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि। आज के वीडियो में मैं एक ऐसे सिम्टम के बारे में बात कर रही हूं जो आपको थर्ड ट्राइमेस्टर यानी सेवन मंथ ऑनवर्ड्स आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। कॉमनली सभी को होता है और ऐसे में अगर आपने सिम्टम को इग्नोर कर दिया, ढंग से डील नहीं किया, तो फिर आपको प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकती हैं। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है। अभी मेरी खुद की सेकेंड प्रेगनेंसी चल रही है तो ये प्रॉब्लम मैं बहुत फेस कर रही हूँ और ऐसे में मुझे जो इन्फॉर्मेशन पता चली है अपने डॉक्टर्स के थ्रू, वो मैं आप लोगों के साथ में आज शेयर करने वाली हूँ। तो प्रॉब्लम क्या है? वो प्रॉब्लम है Frequent Urination. तो उसी के बारे में आज हम बात करेंगे कि क्या फीलिंग होती है और क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। So without further ado let's get started. तो आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगी कि मेरा एक व्लॉग चैनल भी है जहाँ पर मैं डे टू डे बेसिस पे अपना रूटीन और जो भी चीज़ें मैं कर रही हूँ वो सब कुछ वहाँ पर शेयर करती हूँ। करेंटली वहाँ पर प्रेगनेंसी रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करती हूँ, प्लस वहाँ पर मैं fitness related videos, product reviews and motivational content भी शेयर करती हूँ। तो ये सारी चीज़ें आपके ज़रूर काम आएंगी, इसलिए मेरे उस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। लिंक मैंने ऊपर दे रखा है।
सो गाइस, Frequent Urination एक ऐसा सिम्टम है जो आपको थ्रू आउट प्रेगनेंसी होता ही है, स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक होता है। बट जैसे ही आपका सेवन मंथ या साढ़े छः महीने के करीब चलता है ना, तो उसके बाद आपका बेबी का वेट काफ़ी अच्छे से बढ़ चुका होता है और फिर जो बेबी है ना वो हर ऑर्गन पे थोड़ा थोड़ा प्रेशर डाल रहा होता है और वो उनमें से एक ऑर्गन होता है आपका ब्लैडर। तो इसीलिए जैसे ही आपका सेवन मंथ लग, लग जाता है, then उसके बाद आपको Frequent Urination मतलब बार बार बाथरूम जाने की जो अर्ज है और जल्दी जल्दी वो होने लगती है। इवन रात में जब आप सो रहे होते हो तभी भी आपको बीच में हो सकता है उठकर एक दो बार बाथरूम टॉयलेट जो है वो जाना पड़े। तो ये बहुत कॉमन है और बहुत नेचुरल है क्योंकि बच्चे का जो वेट है उससे ब्लैडर पे प्रेशर पड़ रहा है, तो आपने थोड़ा भी पानी पिया तो उसके बाद आपको बाथरूम जाने का हो सकता है। तो ये अभी मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम चल रही है बहुत, जब से मेरा सेवन मंथ लगा है तब से तो मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ से परेशान हो गई हूँ कि मेरे को प्यास भी बहुत लगती है और मुझे बार बार बाथरूम भी जाना पड़ता है, मतलब एक घंटे में भी मुझे जाना पड़ जाता है, इतना भी हो जाता है। तो उसकी वजह से टायर्डनेस भी आती है और थोड़ा मन भी ख़राब होता है कि बार बार क्या यही है, लेकिन ये होता है। और ऐसे में क्या है कि हम लोग कई बार इग्नोर कर दे, थक जाते हैं या फिर आलस करते हैं और फिर सोचते हैं कि चलो थोड़ी देर बाद चले जाएंगे। लेकिन उसमें प्रॉब्लम क्या होती है कि जैसा कि मेरे डॉक्टर ने मुझे बताया कि अगर आपको बाथरूम जाने की अर्ज हो रही है, अगर आपको टॉयलेट जाना है, आपका ब्लैडर फुल हो चुका है, प्रेशर आ रहा है, तो फिर आपको देर नहीं करना चाहिए, होल्ड नहीं करना चाहिए, एज सुन एज पॉसिबल आप जाइए और बाथरूम जा कर के अपना जो URINE है उसको पास कीजिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? तो सबसे पहली चीज़ तो मेरे साथ जो हो रही है वो ये कि अगर मेरे को बाथरूम आई और मैंने पाँच मिनट भी होल्ड कर लिया तो उसके बाद मुझे ना नीचे लोअर एब्डोमेन में पेन होने लगता है और मैं जैसे ही चलना शुरू करती हूँ तो मेरे को डिस्कम्फर्ट होने लगता है। मतलब वहाँ पर उतनी वो पाँच मिनट भी बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट अनकम्फर्टेबल हो जाते हैं मुझे पेन और अजीब सी एक सेंसेशन सी होने लगती है, ये सारी प्रॉब्लम होती है। तो ये आपको वहाँ पर फील होने लगेगी। तो उसका मेन कारण यही है कि आपने ब्लैडर जो है वो होल्ड, स्टार्टिंग में जब मुझे हो रहा था तो मुझे लग रहा था कि ये क्यों हो रहा है ऐसा बार बार। फिर मैंने नोटिस किया कि जैसे ही जब मैं यूर उस अगर आप होल्ड करके देन फिर बाथरूम विजिट करते हो ना, तो उसमें एक चीज़ और भी होती है कि जब आप बाथरूम जब आप URINE पास कर रहे होते हो तभी भी आपको थोड़ा डिस्कम्फर्ट होता है, एक हल्का सा पेन या सेंसेशन ऐसा कुछ फीलिंग आती है जो अगर आपने टाइमली जा कर के बाथरूम आप चले गए तो आपको नहीं होगी। लेकिन अगर आपने होल्ड कर लिया अपना टॉयलेट एंड देन फिर आप गए तो फिर आपको वो दस मिनट जो है ना वो थोड़े से अनकंफर्टेबल होते हैं। तो उस चीज़ से बचने के लिए आपको तुरंत ही जैसे आपको लग रहा है कि हाँ मेरे को टॉयलेट जाना है, आप जाओ। ये तो आपके डिस्कम्फर्ट की बात होगी। लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं? तो एक साइड इफ़ेक्ट तो ये है कि ब्लैडर अगर फुल है तो उससे बच्चे को प्रेशर, बच्चे के ऊपर प्रेशर पड़ता है, तो वो बच्चे को हार्म कर सकता है किसी भी तरीके से। तो डॉक्टर्स यही सजेस्ट करते हैं कि अगर आपको अर्ज आ रही है तो आप बच्चे के ऊपर प्रेशर ना दें और आप as soon as possible bathroom visit करें। दूसरी चीज़ कि अगर वहाँ पर URINE बहुत ज़्यादा देर तक होल्ड करके आप रखते हो तो आपको यूटीआई यानी कि URINE ट्रैक्ट इन्फेक्शन जो है उसके होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ऐसे में बॉडी जो है ना आपकी Pregnancy में बहुत सेंसिटिव होती है इन्फेक्शंस के लिए बहुत जल्दी। तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों को थर्ड ट्राइमेस्टर में URINE इन्फेक्शन की प्रॉब्लम होती है। तो अगर आप उस प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं तो आप ब्लैडर पर बिल्कुल भी होल्ड मत कीजिए, एज सुन एज पॉसिबल जा कर के बाथरूम विजिट कीजिए। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको किसी तरीके की प्रॉब्लम नहीं होगी, आप रिलैक्स रहेंगे, आपका बच्चा भी रिलैक्स रहेगा। और यहाँ पर ही एक चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि बहुत लंबे टाइम के लिए आप कहीं बाहर विज़िट ना करें, जिससे कि आपको पब्लिक टॉयलेट्स यूज़ ना करना पड़े और आपको होल्ड भी नहीं करना पड़े अनटिल अनलेस की कोई इमरजेंसी या कोई बहुत ज़रूरी चीज़ है तो। अदरवाइज़ ऐसे जैसे मैं अवॉइड कर रही हूँ तो ये टिप मैं एडिशनल आपको दे रही हूँ कि थर्ड ट्राइमेस्टर के बाद भी बहुत लंबी ट्रिप्स जो हैं वो आप ज़्यादा देर के लिए बाहर जाएँ तो उससे आप बचें, सो दैट कि आपको यूटीआई वगैरह ना हो, क्योंकि यूटीआई वगैरह एक ऐसी चीज़ है ना जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर सकती है चीज़ों को और अननेसेसरी का आपको भी पेन और परेशानी देगी और बच्चे को भी प्रॉब्लम होती है उससे। तो यही था आज का वीडियो। आपके कुछ क्वेश्चंस हो तो आप डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। मेरा एक ब्लॉग चैनल भी है जहाँ पर मैं और भी सब चीज़ें अपनी डे टू डे लाइफ की शेयर करती रहती हूँ। अभी जो मेरी प्रेगनेंसी चल रही है उससे related law of attraction, recipe, reviews सब कुछ वहाँ पर आपको मिलेगा। तो मेरा वो चैनल ज़रूर देखिएगा, आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे है। ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कीजिएगा। इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे एक यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.